Saath Nibhana saathiya serial के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि jaggi जो है बेड पे लेटा होता है और वो कहता है कि आज जो है मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया और मेरा पेट जो है बहुत ज़्यादा फूला लगता है। इतने में जो है gopi bahu आ जाती है और gopi bahu कहती है कि jaggi तुम हमेशा से ज़्यादा खाना क्यों खा लेते हो? तो फिर वो कहता है कि जो है मेरे पेट पे जो है गोला सा बना है और मैंने आज खाना ज़्यादा खा लिया था और जो है कुछ जल्दी से करो। तो फिर गोपी कहती है कि ठीक है मैं अजवाइन लेकर आती हूँ, उससे तुम्हें आराम मिलेगा। तो फिर jaggi कहता है कि हाँ, जब भी मेरा पेट दर्द करता था तो मेरी माँ मुझे अजवाइन देती थी। तो गोपी कहती है कि क्या तुम्हारा हमेशा पेट दर्द करता था? उसके बाद में आप लोग दूसरी तरफ देखेंगे कि जो है दूसरी तरफ जो है विद्या चाय लेकर आती है, जो है मीरा को देती है। तो मीरा जो है रिस्क के मारे जो है चाय नहीं पीती है और वहाँ से चली जाती है। फिर वो चाय लेकर जो है धर्म के पास जाती है तो धर्म भी चाय नहीं पीता है। तो फिर जो है विद्या कहती है कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि ये इत्तेफाक नहीं हो सकता है। मुझे लगता है कि कोई ऐसा है जो दीदी और जो है पापा के बीच में जो है गलतफहमी पैदा कर रहा है। उसके बाद में जो है दूसरी तरफ जो है श्रवण कहता है कि पापा अच्छे से जो है सब कुछ निपट गया। फिर जो है विद्या जो है फ़ोन लगाती है गोपी के पास, तो फिर कहती है कि माँ सब कुछ ठीक है। तो फिर गोपी कहती है कि हाँ यहाँ पे सब कुछ ठीक है और तुम्हारी दादी की भी तबीयत जो है ठीक है और वो आने की बहुत चाह रही थी लेकिन जो है नहीं आ पाई और हम लोग शादी में ज़रूर आएंगे। तो फिर विद्या कहती है कि हाँ माँ, आपको और दादी को यहाँ पे सब लोग काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे थे। उसके बाद में फिर जो है वहाँ पे modi parvaar में जो है सभी लोग आरती करने लगते हैं। फिर इधर दूसरी तरफ जो है वहाँ पे मीरा वहाँ पे बैठी रहती है। तो फिर विद्या कहती है कि दी क्या बात है, मुझे जो है सही सही बताओ सब कुछ कि आप लोगों के बीच में क्या चल रहा है। तो फिर मीरा कहती है कि विद्या ये जा कर के धर्म से पूछो, मुझसे क्यों पूछ रही हो। उसके बाद में दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे कि वहाँ पे जो है मीरा दूध ना रही होती है गिलास में और फिर पीछे से धर्म आ जाता है। तो फिर मीरा कहती है कि विद्या जो है अपने पापा से कह दो कि जो है बादाम का दूध तैयार है और वो पी ले। तो फिर जो है धर्म विद्या से कहता है कि विद्या अपनी दी से कह दो कि जो है किसी को कुछ खाना पीने के लिए देते हैं तो प्यार से देते हैं, ऐसे जो है गुस्सा होके नहीं देते हैं और मैं कोई दूध वूध नहीं पी रहा हूँ। फिर वो जो है हाथ में दूध जब डाल रही होती है तो जल जाती है। तो फिर हाँ धर्म जो है मीरा का हाथ पकड़ता है और कहता है ये क्या हुआ। तो फिर मीरा कहती है कि मैं जल गई हूँ, अब तो ठीक है तुम तुम्हें ना। उसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। फिर जो है विद्या कहती है कि पापा मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ कल से, तो मैं नहीं कह पा रही हूँ। तो धर्म कहता है कि हाँ बोल।
तो फिर जो है विद्या कहती है कि मैं नहीं जानती कि तुम्हारे और दी के बीच में क्या चल रहा है, लेकिन जो भी कुछ हो रहा है उसके पीछे जो है कोई ना कोई जो है कुछ तो गड़बड़ है, और मैं ये चाहती हूँ कि आप दोनों जो है साथ बैठकर जो है इस चीज़ को समझ लें, यानी कि जो है रिश्ते को जो है हम लोग बात करने से जो है वो हमारा रिश्ता बच जाता है, और अगर हम एक दूसरे से बात ही नहीं करेंगे तो वो रिश्ता बोझ सा हो जाता है। तो Saath Nibhana saathiya के आने वाले एपिसोड में आप लोगों को यही सब देखने को मिलने वाला है। Thank you so much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट एपिसोड में। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much.